हेलो दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल MB Hub में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने बला हूँ कि कैसे आप भी अपने WhatsApp के स्टेटस में अपने फोटो के साथ अपने मन पसंद का गाना लगा सकते हैं यानि आप जो भी सौंग लगाना चाहते हैं उस सौंग को कैसे लगा सकते हैं बिना किसी दूसरे आप को डाउनलोड किये आज के इस वीडियो में बताने वले हैं तो चलिए आज के इस वीडियो को सुरू करते हैं बट उससे पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा तो सिंपली आपको अपने WhatsApp के इस्टेटस में अपने फोटो के साथ गाना लगाने के लिए सिंपली आपको क्या करना है WhatsApp से बाहर आना है और WhatsApp से बाहर आने के बाद आपको अपने मोबाइल स्क्रीन को उपर की तरफ स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे फोटो सर्च मारना है फोटो जैसे ही सर्च मारेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल में फोटो जाएप है जो कि हर मोबाइल में पहले से ही डाउनलोड रहता है आपके भी मोबाइल में पहले से ये वाली आप डाउनलोड होगी तो सिंपली आपको क्या करना है इस आपको ओपेन कर लेना है जैसे ही ओपेन करेंगे तो आपके गैलरी में जो भी फोटोज होगा वो सारे फोटो यहाँ पे सो करने लगेगा तो simply आपको क्या करना है आप अपने जीस भी फोटो से अपना ये story बनाना चाहते हैं उन सभी फोटो को select कर लेना है तो चलिए हम select कर लेते हैं तो simply आप जीस भी फोटो से बनाना चाहते हैं उस वाली फोटो को click करके रखना है और उसके बाद क्या करना है आप जितने भी फो तो चलिए हम concept 7 को सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आड टूआनी प्लंस वाले आईकन पिडिक कर देना है जैसे इसस पर खेल एक पर पर करेंगे तो आपको कुछ वीडियो बन रहा है जैसे वीडियो बन जाएगा तो आपको कुछ ही इस परकार का इंटरफेस देखने को मिल्याएगा तो extremely आपको क्या करना है इस पर गाना लगाने के लिए simply आपको music वाले ऑप्षन पर क्लिक कर देना है जैसे जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको 3 option देखने को मिल जाएंगे तो simply आपको क्या करना है आपको सबसे उपर वाले option पे क्लिक कर देना है इस पे क्लिक करेंगे तो आपको mobile में जितने भी song download होंगे वह सभी song यहां पर देखाने लगेगा तो सिंप्ली करेंगे तो आपके स्टेटस में इस्ट फोर दाइगा और इसमें लगाने के बाद आपको उपर सेव पे क्लिक कर देना है जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका ये स्टेटस एक मिनट दो मिनट या फिर पांच मिनट के अंदर में सेव हो जाएगा और जब आपका ये स्टेटस सेव हो जाएगा तो आपको यही पे देखने को मिल जाएगा तो simply आपको इसे अपने status में share करने के लिए इस share वाले option पे click कर देना है जैसे इस पे click करेंगे तो आप यहाँ से अपने facebook के story में या फिर whatsapp पे story में या फिर more पे click करके कहीं पे भी share कर सकते हैं तो चलिए हम whatsapp पे click कर लेते हैं जैसे ही whatsapp पे click करेंगे तो आपको यहाँ पे my status का option देखने को मिल जाएगा तो simply आपको इस पे click कर देना है जैसे ही click करेंगे तो आपको नीचे एक arrow का option देखने को मिल जाएगा तो simply आपको arrow पे click कर देना है जैसे ही एरो पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो यहाँ पे share होने के लिए तयार हो चुका है तो simply आप यहाँ से आप अपने वीडियो को प्ले करके देख भी सकते हैं और अपने वीडियो को देखने के बाद आप चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके अपने वीडियो के उपर कुछ कैप्शन भी लिख सकते हैं और लिखने के बाद सिंपली आपको सेर करने के लिए नीचे सेर वाले ओप्शन पे क्लिक कर देना है जैसे ही सेर पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो आपके WhatsApp status में share हो जाएगा चलिए हम दिखाते हैं कि आखिर हमारे WhatsApp status में हमारी वीडियो song के साथ share हुआ है या फिर नहीं हुआ है तो simply देखने के लिए आपको status में आ जाना है और status में आने के बाद my status पे click कर देना है और click करके जैसे ही देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर sound भी बज रहा है और नीचे का एप्शन भी दिखा रहा है दोस्तों आज का ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा मिलते है किसी और नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ